हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं सरबजीत आज आपके साथ गले का एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन शेयर करने जा रही हूँ। वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे मैंने इसमें काफ़ी सारे टिप्स भी बताए हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने जो शर्ट कट की है, इसका तीरा आपने एक इंच ज़्यादा लेना है और यहाँ पे जो गले की चौड़ाई मैं लगा रही हूँ, साढ़े तीन लगा रही हूँ। आप यहाँ पे गले की चौड़ाई तीन भी लगा सकते हैं। इस नेक में गले का जो तीरा है वो एक इंच ज़्यादा लगेगा। साढ़े तीन इंच मैंने यहाँ पे चौड़ाई लगाई है, तो यहाँ पे जो डीपनेस है गले की वो साढ़े चार लगा रही हूँ। अगर आप किसी छोटे नाप के लिए बना रहे हैं तो आप यहाँ पे इसकी डीपनेस साढ़े तीन कर सकते हैं। यहाँ पे साढ़े तीन की चौड़ाई लगाते हुए साढ़े चार की डीपनेस लगाते हुए इस तरह एक बॉक्स बना लिया है मैंने और इस तरह हल्की सी गोलाई देते हुए इसको कवर करेंगे। जैसे हम कॉलर वाले नेक में कटिंग करते हैं उस तरह की गोलाई देंगे। और इसके नीचे आपने डीप कितना रखना है, गला आठ रखना है, साढ़े सात रखना है या सात रखना है, वो आपकी मर्जी रहेगी। मैं यहाँ पे सात इंच गला डीप रख रही हूँ, तो यहाँ पे एक निशान लगा लेती हूँ। ये अब आपने नाप लेना है। ये हमारा ढाई इंच का मार्जिन रह गया है। यहाँ पे जो कटिंग होगी वो ढाई की होगी और ऊपर वाला हमारा गोलाई में कट जाएगा। इसको पहले हमने कट कर लेना है। मैं दोबारा से बता देती हूँ आपको, इस शर्ट में तीरा मैंने सात इंच लिया है, नॉर्मल मेरा जो तीरा है वो छः इंच है। ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आता है। तो यहाँ पे अब क्या करना है, यहाँ के लिए हम बुकरम लेंगे, लेकिन पहले क्या करते हैं, पीछे वाले गले में भी कटिंग कर देते हैं। यहाँ पे हमने वही साढ़े तीन का निशान लगाना है पीछे वाले गले में, जो हमने अगले वाले हिस्से में लगाया है। इस तरह साढ़े तीन पे निशान लगा के डेढ़ इंच हम इसको डीप लगा लेंगे। वन पॉइंट फाइव इंच लगा लीजिए, अगर छोटा नाप है तो वन इंच लगा लीजिए। छोटा नाप मीन्स सोलह इंच छाती या सत्रह इंच छाती के नाप होते हैं या, या बच्चों वाले होते हैं, उसमें बोल रही हूँ। अठारह इंच से ऊपर आपने डेढ़ इंच ही लगाना है। इस तरह इसकी कटिंग हमने कर दी है। अब हम एक बुकरम का पीस लेते हैं। ये पीस जो गले में से निकलती है बुकरम, वो वाला लिया है मैंने। इसको हम इस तरह फोल्ड कर लेंगे। ये डबल है मेरे पास। यहाँ पे तीन इंच का निशान लगा लेंगे। वो जो हमारा मार्जिन है वो ढाई का है, लेकिन यहाँ पे हम तीन का निशान लगाएंगे और इधर की साइड हम लगाएंगे एक इंच का निशान। इसको हम सीधा कर लेंगे। ऊपर की तरफ आपने लगाना है आधे इंच का निशान। इसको हमने गोलाई देते हुए एक ओवल सा शेप बनाते हुए इस तरह मिला देंगे इसके साथ, तो ये शेप हमारी नीचे वाले हिस्से में बनेगी। इसको आधा से पौना इंच कपड़ा छोड़ते हुए एक पट्टी कट कर लेंगे। इसकी कटिंग हमने इस तरह कर लेनी है। इसको आप किसी भी शेप में नीचे कट कर सकते हो। मुझे ये शेप पसंद है तो मैं ये बना रही हूँ। यहाँ पे आप स्क्वायर, गोल या कोई मतलब शेप आप ले सकते हैं। यहाँ पे हम एक कपड़ा लेते हैं, इसके ऊपर इसको पेस्ट कर लेंगे और इसकी साइडों से कटिंग कर लेंगे कपड़े की।
सारी चीज़ें बता दूंगी पहले, फिर बाद में हम इसे सिलेंगे। यहाँ पे हमने एक पट्टी ली है, इसकी चौड़ाई एक इंच है। इस पट्टी की हमने एक पट, वो बनानी है, डोरी बनानी है, तो इसकी लेंथ भी आप देख लीजिए। तकरीबन तकरीबन मैंने इसको पूरे पने में से ही कट किया है, तो ये साठ इंच के करीब हमारी ये पट्टी है। पचास से साठ इंच ले लीजिए। और यहाँ पे एक पट्टी हमने और ली है, इसकी चौड़ाई आप ढाई से तीन इंच रखिएगा। मैंने यहाँ पे तीन इंच रखी है, थोड़ी सी चौड़ी बैंड लगा रही हूँ, आप यहाँ पे ढाई इंच भी रख सकते हैं। और इसको मैंने फोल्ड करके प्रेस कर लिया है। और इसकी जो लेंथ है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। इसकी लेंथ तकरीबन तकरीबन ये चालीस इंच के करीब होगी। मैंने इसको पने में से ही कट किया है, चालीस से बयालीस हो सकती है। नाप लेते हैं इसको। ये लीजिए, यहाँ पे तैंतालीस इंच इसकी पने की चौड़ाई थी, तो मैंने पने में से निकाल लिया। ये सारी चीज़ें पहले आपने तैयार कर लेनी है।
यहाँ पे देखिए इसकी डोरी बनाएंगे। ये जो हमने पैटर्न कट किया था इसको मैंने कपड़े के ऊपर जोड़ लिया है। डोरी को हम इस तरह सिलकर बनाएंगे। पहले थोड़ा थोड़ा फोल्ड करेंगे, एक बार दोबारा से फोल्ड करते हैं और इसको इस तरह सिल लेंगे। ये जो डोरी बनाने का तरीका है ये सबसे आसान तरीका है। इसको आपने सेम इसी तरीके से बिल्कुल बारीक डोरी बनाकर रेडी कर लेनी है।
यहाँ पे अगर आप पलटी करके डोरी बनाना चाहते हो वो भी बना सकते हैं, लेकिन ये बिल्कुल सीधी डोरी है, बहुत ईजी से बन जाती है। तो इसको हमने सिल लेना है और इसे आप देखिए इस तरह फोल्ड करेंगे दो बार और फिर अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और ये बहुत ही आसानी से बन जाती है। इसकी लेंथ थोड़ी लंबी रखिएगा क्योंकि इस डिज़ाइन में जो डोरी लगनी है थोड़ी लंबी ही लगनी है। देखिए इस तरह की ये बन जाएगी। तो अब आगे क्या करना है, डोरी बनाने के बाद हमने क्या करना है, अब हमने इसके तीरे जोड़ने हैं। ये जो नेक है पहले नेक बना लेते हैं। ये हमने फ्रंट का हिस्सा लिया है और इसका हाफ का निशान आप लगा लीजिए। ये मेरा फ्रंट का पीस है, इसको हम यहाँ पे रखेंगे आधा इंच ऊपर की तरफ करते हुए, क्योंकि ये ढाई का मार्जिन था लेकिन गला हमने तीन का कट किया था नीचे वाला, तो यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर की तरफ करते हुए हम इसे रखेंगे और एक सीधी सिलाई लगा लेंगे। पहले इस तरह सीधी सिलाई लगा लेते हैं और इसको फिर निशान के हिसाब से जैसे हमने इसको मार्क किया है उसके हिसाब से सिल लेंगे। अगर आप इसे ढाई ही कट कर लोगे तो आप जब इसे जोड़ोगे तो ऊपर की तरफ आपकी बुकरम थोड़ी कम हो जाएगी। वो चीज़ आपने बिल्कुल नहीं करनी है। यहाँ पे आपने कोई भी नाप लिया है उससे आधा इंच एक्स्ट्रा लेना है इसकी cutting को, तो ये बिल्कुल सेट हो जाएगी। तो इसके पीस के हिसाब से मैंने इसको सिल लिया है। इस तरह ये जो सिलाई लगानी है आप बारीक बखिए से लगाइएगा तो बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आती है। यहाँ पे हम इसको कट कर लेते हैं अंदर से। ये जो कपड़ा है एक्स्ट्रा वाला ये काट देंगे और थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए काटना है ताकि इसमें नॉचेस भी लगा सके हम, छोटे छोटे कट्स भी लगाएंगे और सिलाई भी हमारी बिल्कुल कटनी नहीं चाहिए। यहाँ पे हम इसमें छोटे छोटे कट्स लगा लेते हैं। कट्स लगाने का फ़ायदा ये होता है कि इसकी फोल्डिंग बहुत अच्छी हो जाती है, ये ऊपर की तरफ टर्न अच्छा हो जाएगा। अब हम इसे टर्न कर लेते हैं। इस तरह टर्न करने के बाद आप इसके किनारे पे एक एक सिलाई लगा दीजिए ताकि इसमें फिनिशिंग आ जाएगी। सिलाई लगाने के बाद आप इसको प्रेस कर लो एक बार, उसके बाद फिर ये बहुत ही फिनिश दिखेगा आपको। देखिए मैं इसको सिलाई लगा रही हूँ बिल्कुल बारीक बखिए से।
लीजिए, सिलाई हमारी लग चुकी है। ये जो बुकरम है ऊपर की तरफ बढ़ी हुई, इसको हम इस तरह शेप के अकॉर्डिंग कट कर देंगे और ये आप शेप देख सकते हैं बहुत ही परफेक्ट आई है। अब इसमें हमने तीरे जोड़ने हैं। इस शेप को बनाने के बाद तीरे आपस में जोड़ लेंगे। पीछे वाला जो पल्ला है उसको आगे वाले हिस्से से हमने जोड़ देना है। पीछे वाला हिस्सा जो हमने सीधा रखा है आगे वाले को उल्टा रखेंगे और इसके तीरे को बिल्कुल बराबर करते हुए जोड़ेंगे। और जो भी मार्जिन है अंदर की तरफ निकालिएगा, लेकिन बाहर की तरफ से आपने इसको बराबर सिलते हुए आना है, क्योंकि तीरे हमने दोनों साइड बराबर कट किए हैं। इस तरह मैं दोनों साइड से इसको जोड़ लेती हूँ और उसके बाद आपने नापना है इसको। तीरे जोड़ने के बाद हम इसको इस तरह फोल्ड कर लेंगे। इस तरह हमने इसको रख लेना है गले को आगे वाले हिस्से से मिलाते हुए और पीछे की सिलाई को मिलाते हुए मैंने इस तरह इसको रख लिया है। और अब इसको हमने मेज़र करना है। यहाँ से नापना शुरू करेंगे बाहर वाले हिस्से से और कपड़े को बिल्कुल भी खींचना नहीं है आपने। और इस तरह ढीले हाथों से पकड़ते हुए इसको नाप लेना है। जितना भी मार्जिन आएगा वो आप इस तरह देख लेंगे। बस ये बताना है कि ढीले हाथों से नापना है, खींचना बिल्कुल नहीं है कपड़े को, नहीं तो आपकी जो पट्टी है वो बड़ी हो सकती है। इस तरह तकरीबन तकरीबन ये साढ़े दस आया है मेरे पास, तो यहाँ पे इक्कीस इंच की पट्टी बनेगी, साढ़े दस का डबल हो जाएगा। तो ये जो पट्टी है हमारे पास तीन इंच चौड़ी, इसको हमने बनाना है कॉलर को। इसे हम इस तरह उल्टा पहले फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद इस पर एक शेप देंगे थोड़ी सी। इसको हमने इस तरह खुली वाली साइड से सिलना शुरू करना है। यहाँ पे आधे इंच का मार्जिन देते हुए, यहाँ पे इस साइड में कन्नी है तो इसको मैं निकाल रही हूँ। इस तरह गोलाई दे देंगे, जैसे हमारी कॉलर में गोलाई होती है उस तरह की शेप दे देनी है आपने। हल्की सी गोलाई दे देंगे और इसको एक्स्ट्रा कपड़े को काट देंगे। लीजिए, इसको मैंने इस तरह कट कर दिया है और इसको हम सीधा करेंगे बाद में। दूसरी साइड भी हमने इसी तरह करना है। कपड़े को हम पहले उल्टा कर लेंगे इस तरह। उल्टा करके हम इसको सिलाई लगाएंगे सेम उसी तरीके से। शेप आप यहाँ पे स्क्वायर भी रख सकते हैं, लेकिन अगर थोड़ी सी गुलाई देंगे वो ज़्यादा अच्छी लगेगी। हल्की सी गुलाई दे दी है मैंने, जैसे हम कॉलर बैंड में बनाते हैं। तो लीजिए, दोनों साइड हमने सिलाई लगा दी है और इस तरह कटिंग कर दी है। अब इसको हम सीधा कर लेते हैं। सीधा करने के बाद आप इसे एक बार प्रेस कर लीजिए, उसके बाद ये शेप आपकी बिल्कुल एक्यूरेट आ जाएगी। इस तरह आपने इसको एक बार प्रेस ज़रूर कर लेना है। तो लीजिए, ये हमारी कॉलर बैंड बन गई है। अब इसको हमने स्टिच कैसे करना है, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, बखिया बड़ा कर लेते हैं। काफ़ी बड़े बखिए से हम इसको सिलेंगे। धागे हमारे दोनों पीछे की तरफ निकाल लेंगे और यहाँ पे हम एक सीधी सिलाई लगाएंगे। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, इसमें जो सिलाई लगेगी वो बिल्कुल टूटनी नहीं चाहिए, सिर्फ सिंगल सिलाई लगेगी, मतलब बीच में ब्रेक ना हो सिलाई। इसको हमने धागे को खींचना है, एक सिलाई से ही इसको बनाएंगे, बिल्कुल सीधा सिल लेंगे इसको। और जो ये कॉलर बनाने का तरीका है ये बहुत ही आसान है, कोई बिगनर भी होगा वो भी इसे बनाकर रेडी कर लेगा। तो लीजिए, ये यहाँ पे सिलाई लग चुकी है। अब हमने क्या करना है, इसका एक धागा लेना है बाहर से।
किसी भी एक साइड से इसका एक धागा निकाल लीजिए, जैसे डबल धागे होते हैं इनमें से एक धागा लेना है आपने और उसको इस तरह निकाल कर आपने हल्का हल्का खींचना है। हल्का हल्का खींचेंगे और इसमें प्लेट्स दे देंगे और पूरे में इसी तरह करना है। और एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, ये बीच में सिलाई टूटनी नहीं चाहिए, धागा बिल्कुल भी टूटना नहीं चाहिए। आप इसे बड़ा धीरे धीरे कीजिएगा। और इस पट्टी की जो लेंथ है तकरीबन तकरीबन आप 21 इंच रेडी कर लीजिएगा। 21 इंच ये पट्टी मैंने रेडी कर ली है और आप इसको यहाँ पे एक स्टिच दे दीजिए ताकि जो आपके प्लेट्स हैं वो थोड़े सेट हो जाए। यहाँ पे मैं सुई की हेल्प से जो इनको प्लेट्स को इक्वल करते हुए एक सिलाई लगा देती हूँ इसके ऊपर। ये सिलाई मैं बारीक बखिए से लगा रही हूँ ताकि जो ये प्लेट्स हैं बाद में हिले ना जब आप इसको लगाओगे। प्लेट पूरी पट्टी में हमारे इक्वल होने चाहिए। लीजिए पट्टी हमारी तैयार हो गई है। अब हमने इसको गले में लगाना है। गले की हम सीधी साइड रखते हैं, मतलब शर्ट की हमने सीधी साइड रखनी है। सीधी साइड से हम इसको लगाना शुरू करेंगे। अब हमने इसको एक किनारे से लगा लेना है। यहाँ पे हम बिल्कुल एक किनारे पे इसको रखते हैं और पैर के मार्जिन को देते हुए इसको सिल देंगे। यहाँ पे आपने प्लेट्स को बड़े ध्यान से देखना है, प्लेट्स आपकी कहीं भी अनइक्वल नहीं होनी चाहिए। आप कोई भी सुई ले लीजिए, कोई इस तरह पिन ले लीजिए, उसकी हेल्प से इन पिन इन प्लेट्स को सेट करते जाइए और सिलाई लगाते जाइए। इस तरह हम प्लेट्स को सेट करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे, फिर ये बिल्कुल परफेक्ट लगेगी और इसकी जो प्लेट्स हैं वो अनइक्वल नहीं होंगी बिल्कुल भी। जहाँ भी आपको मार्जिन कम या ज़्यादा लग रहा है वहाँ पे आप प्लेट को सुई की हेल्प से सेट कर सकते हैं। इस तरह हम पूरे गले में पहले इसको सिल लेते हैं। यहाँ पे एंड में मुझे थोड़ी सी पट्टी बढ़ी हुई लग रही है आधा इंच के करीब, तो आपने क्या करना है, इस तरह प्लेट्स को बिल्कुल अच्छी तरह गैदरिंग इसकी जो है वो सेट कर देनी है और ये जो पट्टी है ये बिल्कुल गले के बराबर आपने कर देनी है। अब आप इस तरह प्लेट्स को थोड़ा सा बढ़ा दीजिए और ये बिल्कुल बराबर आ जाएगी। पट्टी नहीं बढ़नी चाहिए बिल्कुल भी, इसको हमने बिल्कुल गले के बराबर रखना है इस तरह। तो लीजिए ये हमारी पट्टी हमारी लग चुकी है। अब हमने क्या करना है, अब इसके ऊपर इसको फिनिशिंग देनी है। फिनिशिंग देने के लिए यहाँ पे और एक पट्टी लेंगे। ये मैंने यहाँ पे सिलाई लगाने के बाद अब इसको और एक पट्टी लगानी है। अब यहाँ पे पहले धागे वगैरह इसके कट कर देते हैं। ये ये पट्टी ली है और ये भी यहाँ डेढ़ इंच की मैंने चौड़ाई की और ये पट्टी काट ली है। अब इसको हम इसके ऊपर लगाएंगे। अब क्या करना है, सबसे पहले साइड की फिनिशिंग देनी है। तो पट्टी को बढ़ा के पीछे की तरफ टर्न कर लेंगे इस तरह, आधा इंच पीछे की तरफ टर्न करेंगे और इसको अब सिलना शुरू करेंगे। इससे फिनिशिंग भी आ जाएगी और ये पट्टी अंदर की तरफ टर्न हो जाएगी फिर। और इसे हमने पट्टी को बिल्कुल भी खींचना नहीं है और इसको हमने गले के ऊपर रखते हुए बिल्कुल ढीले हाथों से अटैच कर देना है उसी मार्जिन पे जिस मार्जिन पे हमने पहले फ्रिल जोड़ी है। सेम उसी तरह हम इसको लगा देंगे। इस साइड भी हमने ऐसे ही करना है, पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इस साइड भी ये फिनिशिंग आ जाएगी।
लीजिए, ये सिलाई हमारी ऑलमोस्ट लग चुकी है। अब हम क्या करेंगे, अब मैं आपको दिखाती हूँ। ये पट्टी इस तरह टर्न हो जाएगी और आगे की तरफ आप देखिए बिल्कुल फिनिश हो गया है। इस तरह हम इसको फोल्ड करेंगे और एक किनारे पर सिलाई लगाएंगे। इसके ऊपर हमने दबाव की एक सिलाई लगानी है जिससे ये हमारा गला सेट हो जाएगा। अब क्या करते हैं, ये जो पट्टी है, हमने ये डोरी बनाई थी, जो डोरी को हम इस तरह बढ़े हुए कपड़े पे लगा लेंगे। ये जो बढ़ा हुआ कपड़ा है जो हमारा और पट्टी वाला है, इसके ऊपर रखेंगे अंदर की तरफ और इसे स्टिच कर लेंगे और ये अंदर की तरफ अपने आप ही फिर स्टिच हो जाएगी और ये बाहर से लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोनों साइड हमने इसी तरह स्टिच कर लेना है। उसके बाद आप डोरी के आगे कोई भी लटकन वगैरह लगा सकते हैं या फिर अपना कोई भी पॉम पॉम वगैरह कुछ भी लगा सकते हैं। इस तरह इधर भी करना है हमने सेम, दूसरे हिस्से को इधर रखेंगे और इधर भी हम इसको स्टिच कर लेंगे। इसे आपने चार से पाँच सिलाइयों में पक्का करना है कि ये डोरी है जो बाद में निकले ना प्रेशर से बिल्कुल भी। लीजिए, ये इस तरह अटैच हो चुकी है। अब हमने क्या करना है, इसको अंदर की तरफ फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद हम एक दबाव की सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे हमने एक दबाव की सिलाई ज़रूर लगानी है और कपड़े को अंदर की तरफ ज़रूर टर्न करना है और ये कपड़ा हमारा बाहर की तरफ बिल्कुल नहीं आना चाहिए। इस तरह सेट करते हुए इस सिलाई को लगा देंगे, फिनिशिंग दे देंगे एक बार। अब इसको फिनिशिंग देने के बाद हमने क्या करना है, ये जो पट्टी है अंदर की तरफ, ये जो हमने और ये पट्टी लगाई है, इसको हमने अंदर की तरफ टर्न करते हुए यहाँ पे तुरपाई कर देनी है। सारे गले में तुरपाई कर देंगे। तुरपाई करने के बाद ये हमारा नेक तैयार है। मैं आपको रेडी करके दिखाती हूँ एक बार, और एक बार प्रेस कर लीजिए। तुरपाई करने के बाद देखिए गला कितना परफेक्ट बना है। जैसे कि मैंने आपको थंबनेल में दिखाया है, सेम वैसा ही गला बनकर तैयार हुआ है और बहुत ही परफेक्ट ये हमारा नेक बना है। आप किसी भी डिज़ाइनर टॉप में बनाइए, गर्लिश टॉप में, कुर्ते में, सूट में आप बनाएंगे, बहुत ही आपको पसंद आएगा। जिन लोगों को कॉलर पहनने में प्रॉब्लम आती है कि खिंचता है, गले से टाइट होता है, उनको ये दिक्कत बिल्कुल नहीं आएगी। तो लीजिए, ये नेक हमने बनाकर तैयार किया है। आप हमें अपने रिव्यू दीजिएगा और अगर आप और भी कटिंग और stitching देखना चाहते हैं तो आप हमारे पेज को फॉलो कर लीजिएगा। वहाँ पे आपको बहुत सारे ऐसे डिज़ाइन मिलेंगे जो आपने पहले नहीं देखे होंगे।